जिंदाबाद। आज बहुत ही आनंद की बात है कि ये जो इस कवि सम्मेलन की स्थापना हुई है यहाँ पर, कवि सम्मेलन अभी बहुत चलेगा, मुझे मालूम है आप सब लोग बहुत देर से बैठे हो तो बहुत सारी प्राकृतिक आपदाएं अभी सता रही होंगी। जो लोग जा रहे हैं वो रासायनिक क्रियाओं से थोड़ा परेशान हैं, इसलिए जा रहे हैं, वापस आएंगे थोड़ी देर बाद। ये अभी कुछ दूर जाके अंधेरे कोने में बैठेंगे, एक मिनट बाद जब ये खड़े होंगे तो इनके चेहरे पर घोर शांति के भाव होंगे, तब ये वापस आनंदपूर्वक यहाँ पर आएंगे। मेरी शुभकामनाएं हैं इनको। लेकिन इस बीच मेरे पास बहुत आनंद की बात है कि आप सबके लोक लाडले, यहाँ के प्रथम नागरिक जो प्रथम वार्ड से आते हैं, जिनका जन्म दिवस आज है, आप सब लोग जिन्हें बधाइयाँ दे रहे हैं, कायनात जिन्हें शुभकामनाएं दे रही हैं, हम भी चाहते हैं सरस्वती पुत्र, हमारा सौभाग्य है कि हम लोग, कोई कहाँ का रहने वाला, कोई कहाँ का रहने वाला, हमारी क्या मुलाकात आदरणीय नरेश जी से, लेकिन माँ सरस्वती ने इनसे हमें मिलवाया है। मैं सरस्वती पुत्रों की तरफ से प्रार्थना करता हूं नरेश जी कि आप कृपया मंच पर आएं। ये सारे कवि जो सरस्वती के बेटे हैं, इस मुकाम पर आपको अपनी तरफ से हार्दिक बधाई देना चाहते हैं, शुभकामनाएं देना चाहते हैं। और मैं तो पूरे सभी कवि समाज से कहना चाहता हूं कि आदरणीय नरेश जी का हम स्वागत ही नहीं करेंगे। इस मुकाम पर हमने केक के लिए भी निवेदन किया हुआ था जो मंगाया जा रहा है। और ब्यावर शहर की जनता के बीच में यहाँ के लोकप्रिय चेयरमैन आदरणीय श्री नरेश जी कनौजिया साहब का जन्मदिन हम मना रहे हैं। मंच पर केक काट करके, केक कटेगा और सब में बटेगा।
मैं कहा साफ नहीं अपने लिए मंगा दे।
केक लाया जाए।
बहुत आनंद और प्रसन्नता का विषय है कि आज यहाँ के प्रथम नागरिक आदरणीय नरेश जी कनौजिया साहब का जन्मदिवस इस वक्त यहाँ पर हजारों की भीड़ में और देश के तमाम प्रतिष्ठित साहित्यकारों और कवियों की उपस्थिति में मनाया गया। बाकी शहर में दिन भर में इनके जन्मोत्सव पर विभिन्न कार्यक्रम होंगे, रक्तदान शिविर होंगे, इनको पर्सनल व्यक्तिगत तौर पर भी लोग बधाइयाँ देने के लिए पहुँचेंगे। ये हमारी जिम्मेदारी है कि माँ सरस्वती के बेटे जब यहाँ आए हैं और हमें पता लगा कि इस कवि सम्मेलन का पहली बार यहाँ पर आयोजन हो रहा है, तो इसके जो अधिष्ठाता हैं, जो आयोजन करता हैं, उनका हम सरस्वती के पुत्र भी स्वागत करें, अभिनंदन करें। मैं नगर परिषद के उन तमाम कर्मचारियों का आभार मानता हूं कि हमारे विनम्र निवेदन पर उन्होंने हमारी तरफ से, कवियों की तरफ से केक और मालाओं की व्यवस्थाएं करवाई। बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम इस कवि सम्मेलन को लगातार रखना चाहते हैं। जो आदरणीय नरेश जी कनौजिया साहब से स्नेह करते हैं वे सब यहाँ पर अभी मौजूद हैं और जो लोग शेष हैं वो इधर उधर गए हुए हैं, वो वापस आने वाले हैं। शीघ्र ही हम इस कवि सम्मेलन को वास्तविक स्वरूप में वापस प्रवेश कराएंगे, क्योंकि बलवंत बल्लू जैसा हास्य का एक ऐसा अद्भुत जादूगर अभी यहाँ पर मौजूद हैं और अपनी कविताओं से ही हिंदी कवि सम्मेलन में पहचान बनाने वाली कवित्री, जिनको कविता डॉक्टर कविता किरण के नाम से जाना जाता है, अभी तो उनके गीतों का पाठ, छंदों का पाठ, मुक्तकों का पाठ और उनके राजस्थान के रसीले गीतों का पाठ अभी यहाँ पर होगा, जो अपने आप में एक ऐसी कवित्री है कि जिनको सुनना एक अनुभव अनुभव होता है, एक अनुभूति को हमारे बीच रेखांकित करने वाला काम होता है। मैं आदरणीय सब करता हूँ। शर्मा जी ने इस कवि सम्मेलन को बड़ा अद्भुत बनाया। हमने देखा कि कई कैमरे कवि से हट करके उधर हो गए थे, जहां हजारों की भीड़ दोनों हाथ ऊपर उठाकर बार बार तालियों का तूफान मचा रही थी। ये बड़ा रेखांकित किया जाने वाला कवि सम्मेलन रहेगा। अब मैं आपसे एक प्रार्थना करना चाहता हूं कि उन कवियों का कोई कसूर नहीं है, बलवंत बल्लू का, डॉक्टर की हमारे बीच जो कविता किरण जी हैं उनका, कि उनको सुनने के लिए वैसा वातावरण न मिले जैसा पहले के कवियों को मिला। मैं अभी आपसे प्रार्थना करना चाहता हूं कि अगर इस कवि सम्मेलन का सौंदर्य वापस बनाना है तो एक ही प्रार्थना है, उसके बाद मैं नहीं करूंगा। फिर हम कवि सम्मेलन को फिर हम ये सोचेंगे कि हमें च्युइंगम चबानी है। अगर इस कवि सम्मेलन को वापस उसी स्वरूप में लाना है तो एक प्रार्थना है कि आपके आगे जो खाली जगह पड़ी है कृपया उसको भर करके आगे आ जाइए। अच्छा ईमानदार श्रोता वही है जो जहां पर खाली जगह पड़ी उसको भर दे। बल्कि मैं तो कहता हूं कि ये वीआईपी दीर्घा में बाकी लोग भी आ जाएं, कवि सम्मेलन अभी बहुत अच्छा चलेगा। चेयरमैन साहब खुद बुला रहे हैं, चेयरमैन साहब सब खुद बुला रहे हैं कि आप गद्दे पर आकर के बैठिए। ये कवि सम्मेलन अभी बहुत अद्भुत होगा। ये मंच के दाहिने हाथ की तरफ जो लोग बैठे हैं, बाएं हाथ की तरफ जो खड़े हैं, जो लोग खड़े हैं, क्योंकि इनका क्या कसूर है कविता जी का कि इनका नंबर लेट आया, या बलवंत बल्लू जी का क्या कसूर है कि उनको नहीं सुना जाए उतने आनंद के साथ। इधर जो बैठे हैं पीछे के लोग, मैं आपसे भी प्रार्थना करूं भाई साहब आ जाइए ना इधर सामने आ जाइए, हमारा मन रह जाएगा। आप बहुत बड़े आदमी हैं, मैं जानता हूं कि आपको बहुत कष्ट होगा वहां से उठकर यहाँ आने में, है ना। तो देखो उठक बैठक में थोड़ा कष्ट तो होता ही है, और अगर ये कष्ट आप नहीं उठाओगे तो फिर आपकी जगह इस कष्ट को कोई और उठाएगा। बहुत अच्छा लगा। beawar के श्रोता निश्चित तौर पर विनम्र प्रार्थनाओं को स्वीकार करते हैं। देखो कवि सम्मेलन में तालियों के बजने से या खूब ठहाके लगने से कवि सम्मेलन को कामयाब नहीं माना जाता। ये तो कवि का मन भर जाता है, आनंद लेना चाहता है, वो रात भर जागता है तो उसको रहता है कि यार यहाँ आया और मुझे अच्छा सुना गया। वरना कवि सम्मेलन में हम सब लोग रोज कविताएं करते हैं, हर जगह जाके हमारा मन प्रसन्न नहीं होता। कभी-कभी किसी शहर में अधिकार बन जाता है, क्योंकि यहाँ पर beawar शहर में जितने लोग हैं, बहुत सारे के तो मैं नाम जानता हूँ, पूरी मतदाता सूचियाँ जानता हूँ वार्डों की। अच्छा सुनने वाले लोग यहाँ पर हैं। अब मैं आपके बीच उन्हें बुलाना चाहता हूँ। सबसे पहले तो सभी कवियों की तरफ से <clears throat> आदरणीय चेयरमैन साहब को दो पंक्तियाँ शुभकामनाओं की, और उस पर मोहर लगाना आप सब लोग कि ईश्वर दूर रखे आपको गम की परछाइयों से, ईश्वर दूर रखे आपको गम की परछाइयों से, जन्मदिन मुबारक हो आपको दिल की गहराइयों से। जब इतिहास लिखा जाएगा तो यह भी लिखा जाएगा कि उस रात कवि सम्मेलन में जब कवि कविता पढ़ रहे थे तो यहाँ इस कवि सम्मेलन का अधिष्ठान करने वाले चेयरपर्सन का जन्मदिवस भी था, तो सरस्वती पुत्रों ने भी उसको मनाया था, मीडिया के लोग भी उसमें आए थे, सभी लोगों ने यहाँ पर अपनी उपस्थिति दी है। मैं अब इस कवि सम्मेलन को आगे बुला बनाता हूँ और योगेंद्र शर्मा जी ने इस कवि सम्मेलन को जैसा बनाया है उस पर चार लोग खड़े खड़े चर्चा कर रहे हैं कि आखिर इस आदमी को अभी तक भारत रत्न क्यों नहीं दिया गया, और ये फैसला करके मानेंगे आज। एक बैठ गए हैं और गांधी जी के तीनों शिष्य खड़े रह गए अभी तक, इतनी दूर काहे को खड़े। अच्छे अच्छे लोग आ रहे हैं धीरे धीरे करके। हरा डबरा डब। <laughs> कवि सम्मेलन क्या है, एक रंगत का काम है। देखो क्या होता है, पार्टनरशिप का खेल है ये। कवि जिस मस्ती में आ जाए उसी मस्ती से आपकी मस्ती भी जुड़ जाए, तब भेदभाव खत्म हो जाता है। मान सम्मान और अपमान का ये इस सबसे परे होकर के कवि सम्मेलन का रथ चलने लग जाता है। ये जितनी ओजस्विता के साथ योगेंद्र शर्मा जी ने सुनाया, इसमें कोई खास बात नहीं है।
वीर रस में क्या है? किसी भी बात को जोर जोर से बोलो, यही वीर रस है। जैसे आन बान शान से गिर पड़ो मकान से, हर कोई थोड़ी गिर सकता है, वीर हो जो गिरे। है? आनंद के सरोकार अपनी जगह पर है। आप सबके बीच हास्य रस के एक ऐसे अद्भुत कवि को बुलाना चाहता हूं जो हिलता डुलता राजस्थान है, एक टांग पे खड़ा होकर तपस्या करता है कविताएं सुनाते हुए। बलवंत बल्लू के नाम से इनको जानते हैं। वो जब यहां तक आता है तो वो कहता है कि यार भूकंप आ रहा है क्या? मैंने कहा भूकंप नहीं आ रहा, तू खुद हिल रहा है। बलवंत बल्लू बड़ा अद्भुत कवि है और हिंदी कवि सम्मेलनों में इसको बतरस के लिए जाना जाता है। एक समय था जब कहा जाता था कि जो कदली के पात मैं पात पात मैं पात, त्यो कवियों की बात मैं बात बात मैं बात। ये वो कवि है जो बिना बात ही कविता कर लेता है। ये जब तक आपका मन इसके मन से नहीं मिल जाता तब तक कविताएं सुनाता नहीं और बातें करके ही भी लौट जाता है। आज मैं आप सबसे प्रार्थना करता हूं इसके ठहाकों से जुड़ जाना, ये आपको बहुत आनंद की बातें सुना के जाएगा। मंदिर है दूर अगर घर से तो यूं कर लें, चलो एक रोते हुए बच्चे को हंसाया जाए। तो जोरदार तालियों से बलवंत बल्लू को बुलाया जाए। बल्लू आह, ये इसकी एक कविता पूरी हो गई, शब्द भी खर्च नहीं करता है।
आप सबको प्रणाम करता हूँ, चेयरमैन साहब को विशेष प्रणाम करता हूँ। कवि सम्मेलन तो एक तरह से हो गया, कवि सम्मेलन तो एक बहाना था, हमको तो जन्मदिन मनाना था।
बहुत अच्छे। कवि को कोई भरोसा नहीं यार।
यहाँ से शुरू हुआ कवि सम्मेलन। कविता जी ने माँ सरस्वती की वंदना पढ़ी, अपने तरीके से पढ़ी, थोड़ी लंबी पढ़ी। मेरे जैसा हाथ से अंग का विद्यार्थी होता, भाई साहब कहाँ जा रहे हो, मेरा कार्यक्रम छोड़कर जाने वाले, मैं तेरा कार्यक्रम भी होने नहीं दूंगा। और दो पंक्ति सुनते हुए जाना कि तुम्हारे जाने से मेरी श्रोताओं पर पकड़ ढीली नहीं होगी, और जिस काम के लिए जा रहे हो मेरा दावा एक ईंट भी गीली नहीं होगी। तालियां कमजोर है।
नालायक।
देखो मेरे को ढंग से शुरू करना, खूब मजे दे के जाऊंगा, वरना आप लोग मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि ऊपर वाले ने बिगाड़ के भेजा है। अपनी फाइल से लग चुकी है। ये यहां से शुरू हुआ कवि सम्मेलन। चेयरमैन साहब, कविता जी ने सरस्वती वंदना पढ़ी, अपने तरीके से पढ़ी। मेरे जैसा हास्य व्यंग्य का विद्यार्थी होता इतनी लंबी चौड़ी बातें नहीं करता। अपन तो सीधा कहते हैं, मां शारदे मुझको सच्चा प्यार दे, हे मां शारदे मुझको सच्चा प्यार दे, जितने भी यहाँ बैठे हैं उन सभी को तार दे, और देश के सारे भ्रष्ट नेताओं को सीधा जमीन में गाड़ दे।
वाह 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 वाह।
ये अपनी वंदना का तरीका है। इसके बाद में है वो बाबू सिकरवार, अन्ना अन्ना, सीधा चला गया अन्ना के पास। फिर आया वो गुजर गीमड़ो सन। अब इसके लक्षण खराब थे जो लुगाई ने मोबाइल मारा। फिर ये देवी
हम्म।
गीत गजल सुनाई। मेरे उधर शेर वो ड्राइवर लोग लिख देते हैं। एक ड्राइवर ने लिख दिया, दिल के अरमा आंसुओं में बह गए, तुम उतर के चली गई न हम गेर बदलते रह गए। फिर आया ये वीर रस, भाई ने खूब हाथ पैर कूटे, कईयों ने तो डर के मारे ही तालियां बजा दी कि पट्ठा नीचे नहीं कूदा। हाँ, मैं तो सिर्फ दो पंक्ति पढ़ूंगा। एक बदतमीज राजनेता ने ये कह दिया, मैं भारत माता की जय नहीं बोलूंगा। दूसरी पंक्ति पर मुझे बताना beawar वालों, मुझे शुरू करना ढंग से। एक बदतमीज राजनेता ने कह दिया, मैं भारत माता की जय नहीं बोलूंगा। तब दो पंक्ति पढ़ता हूं कि जिस दिन, जिस दिन मेरा देश के युवाओं का संयम डोलेगा, ओवैसी तू तो क्या तेरा पूरा खानदान भारत माता की जय बोलेगा।
वाह।
बोलो एक साथ, भारत माता की।
हाँ, मेरे अंदर भी वीर रस के भेरू आ गए। 140 करोड़ लोगों की तालियां एक साथ बजनी चाहिए, यहाँ तो 400 के ठिकाने नहीं। और दादा 140 की बजवारिया और बजा भी दो कहीं यहां से फट जाए तो। अच्छा देखो, मस्ती के मूड में रहना। एक बहुत कथा से मैं मेरी बात को शुरू करता हूं, बात समझ में आती जाए मुझे बताते रहना। चेयरमैन साहब तो ऐसे बैठे हैं
हम्म, हम्म, हम्म। कैरी ऑन
कि राजशाही ठाट से इनको वंदन करता हूं। ये आ गया ठीकड़ो। एक व्यक्ति गया एक दुकानदार के पास जाकर कहने लगा, भाई साहब कोई अच्छी बढ़िया लेटेस्ट अट्रैक्टिव चीज आई हो तो बताओ। दुकानदार ने कहा, अभी परसों रूस से निर्मित एक चूहे की मूर्ति आई है, इसे ले जाओ। उस व्यक्ति ने वो चूहे की मूर्ति खरीद ली, लेकर गांव में जाने लगा। गांव के सारे चूहे पीछे लग गए। वो तेज चलने लगा, सारे चूहे तेज चलने लगे। उस व्यक्ति ने मूर्ति को उठा के कुएं में फेंक दिया, सारे चूहे कुएं में कूद पड़े। तो उस व्यक्ति को अकल आ गई, ज्ञान आ गया। वो वापस दुकानदार के पास गया और जाकर कहने लगा, भाई साहब किसी नेता की मूर्ति है क्या? आप सबको प्रणाम करता, बहुत अच्छा सुनते आप। अभी मैं शुरू नहीं हुआ हूं, शुरू होने की कोशिश कर रहा हूं। एक और बहुत कथा सुनाता हूं। एक व्यक्ति खेत के अंदर काम कर रहा था, अचानक एक व्यक्ति प्रकट हुआ और वहां की फसल देखी तो बोला, यार इस खेत का मालिक कौन है, उसे बुलाओ, इतनी बढ़िया गेहूं की फसल पैदा करता है। तो उस किसान को बुलाया गया। किसान आया तो उस व्यक्ति ने कहा, गजब की खेती करते हो, इतनी बढ़िया गेहूं की फसल, कौन सा खाद वापरते हो, किस विधि से खेती करते हो? वो किसान उस व्यक्ति के पैर में गिर पड़ा और कहने लगा, कृषि मंत्री महोदय प्रणाम। वो बोला, तुझे कैसे मालूम मैं कृषि मंत्री हूं? किसान बोला, तुमने जैसे ही गन्ने की फसल को गेहूं की फसल बताया, ये ये व्यंग की बारीक कतरन है। मैं मेरे लायक बनाने की कोशिश कर रहा हूं। वो एक दिन सवेरे सवेरे मायावती बकरी को लेकर घूमने जा रही थी। सामने से अटल बिहारी वाजपेयी आ रहे थे। उन दोनों को देख करके अटल जी ने कहा, ये भैंसे को कहां ले जा रही हो? मायावती बोली, अटल जी आंखें खोल कर देखो, ये भैंसा नहीं बकरी है। अटल जी बोले, ये बात मैं बकरी से कह रहा हूं। ये ये व्यंग की बारीक कतरन ने मेरे लायक बनाने की कोशिश कर रहा हूं। थोड़ा और हल्का करके समझाता हूं।
हाँ।
मैंने एक डॉक्टर से पूछ लिया, मैंने कहा डॉक्टर साहब आप ये प्लस क्यों लगाते हो? वो बोला, ये मरीज जिए या मरे अपने तो प्लस ही है। मैं मनोज गुजर को सर्दी जुकाम हो गया, मैं एक डॉक्टर के पास में ले गया। मैंने कहा डॉक्टर साहब इसको चेक करो, सर्दी जुकाम हो गया। डॉक्टर ने दो गोली दी, बोले एक रात को सोते समय ले लेना और एक सुबह में उठ जाए तो, हाँ नहीं तो एक से ही काम हो जाएगा। ये व्यंग की बारीक कतरन होती है। मैं ये योगेंद्र जी को ले गया एक नेत्र रोग विशेषज्ञ के पास। मैंने कहा डॉक्टर साहब इनको चेक करो, एक की जगह दो आदमी दिखते हैं। डॉक्टर ने इनको ऊपर से नीचे तक देखा और बोला, तुम चारों को यही बीमारी है क्या? और व्यंग पहुंच जाए तो अगली पंक्ति पर मुझे बताना। डॉक्टर ने बोला तुम चारों को यही बीमारी है क्या? इतने में अंदर से कंपाउंडर आया, बोला ये भीड़ क्यों लगा रखी है? तालियां कमजोर है। अब भी तुम्हारे पल्ले नहीं पड़ा तो और हल्का करके समझाता हूं, अब पक्का पड़ेगा। कभी कभी आदमी आनंद में टेंशन ले लेता है। एक टेंशन मैंने ले ली, मैंने अभी एक ब्रांड न्यू गाड़ी खरीदी। मैं गाड़ी लेकर जाने लगा, एक सुंदर सी महिला ने लिफ्ट मांग ली। मैंने भी तुरंत आगे की सीट पे बिठाया। आनंद शुरू। तीस चालीस किलोमीटर गाड़ी लेकर के जाने लगा, अचानक उस महिला की तबीयत बिगड़ गई, टेंशन शुरू। अपन तुरंत हॉस्पिटल में गए, स्ट्रेचर मंगाया, उसको लिटाया, डॉक्टर उसको ऑपरेशन थिएटर में ले गया। मैं एक घंटा इधर घूमूं, इधर घूमूं, इधर घूमूं, इतने में अंदर से डॉक्टर आया, बोला बल्लू जी बधाई हो।
मैंने कहा किस बात की? वो बोले आप बाप बन गए। मैंने कहा मैं नहीं। मैं फिर चिल्लाया, मैंने कहा मैं नहीं। पर टेंशन तब बढ़ी कि उधर से वो महिला बोली यही। डॉक्टर बोला फिर से तेरा डीएनए टेस्ट करना पड़ेगा। एक सीरिंज भर के लावा निकाला, डीएनए टेस्ट के लिए भेज दिया।
लावा।
पर टेंशन तो तब बढ़ी कि उसकी रिपोर्ट आई आप किसी भी हालत में बाप नहीं बन सकते। और टेंशन में तो मैं तब आया, मैंने कहा घर पे तीन खेल रहे वो तालियाँ मिलकर के बजाया, बस मूड में लाया। अच्छा चेयरमैन साहब, मैं कोई बनावटी बात नहीं करता, अपन जैसा दिखते हैं वैसा लिखते हैं। हम लंगड़े लूले लोग किसी की परवाह नहीं करते। जितना पैसा चेयरमैन साहब आज मेरे को देंगे, ये बुद्धि प्रकाश देगा, उतना तो मैं ट्रेन के दस डिब्बों में घूमूं तो कमा जाऊँ।
हाँ, कमाल है।
अच्छा मैं जहाँ रहता हूँ ऋषभदेव में मोहल्ले की सारी महिलाएँ मेरी पत्नी को चिढ़ाती है, कहती है तेरा पति तो लंगड़ा है लंगड़ा, तेरा पति तो लंगड़ा है लंगड़ा। मेरी पत्नी मान, वो कहती है चुप, काय का लंगड़ा है, वो तो मेरे प्यार में लहरा के चलता है।
वाह रे तेरा प्यार।
अच्छा, मैं शादी से पहले कुंवारा हुआ करता था, मेरी शादी नहीं हुई, मेरी पत्नी ने भगवान से प्रार्थना की, हे भगवान मेरे को ढंग का आदमी मिल जाएगा तो मैं सवा रुपये का प्रसाद चढ़ाऊँगी। दुर्भाग्य से उसकी शादी मेरे साथ हो गई। सुहाग रात के ठीक दूसरे दिन वो सीधी मंदिर गई, जाते ही भगवान से कहने लगी, है भगवान, ये भगवान ने भी कहा सवा रुपये में इससे अच्छा नहीं आ सकता। अच्छा, वो दो महिला हैंडपंप पर लड़ रही थी, पत्रकार महोदय, दो महिला हैंडपंप पर लड़ रही थी। एक बोली तेरे को अंधा आदमी मिलेगा अंधा, दूसरी बोली तेरे को लंगड़ा आदमी मिलेगा लंगड़ा। मैं उधर से निकल रहा था, मैंने कहा मैं रुकूं के जाऊँ, हाँ हो सकता है लड़ते लड़ते लंगड़े तक आ जाए।
अपना काम वही हो जाए। ये आनंद है विकलांगों का। तब पढ़ता हूं कि सब कुछ बताऊंगा कायदे में, सब कुछ बताऊंगा कायदे में। लंगड़े होते हैं कितने फायदे में हैं, तो कल से मेरे जैसे हो जाओ। मैं एक लोरी में बैठूंगा, तुम खींचना, शाम को जो मिलेंगे बांट खाएंगे फिफ्टी फिफ्टी। सब कुछ बताऊंगा कायदे में। लंगड़े होते हैं कितने फायदे में। और लंगड़ा आदमी, लंगड़ा आदमी भूख से नहीं मरता है, क्योंकि वो भीख मांगने से नहीं डरता है। और मैं उस स्थान का रहने वाला हूं जहां जैनों के प्रथम तीर्थंकर आदि ब्रह्मा ऋषभदेव। जब मैं पांचवी कक्षा में पढ़ा करता था, स्कूल जाता था, तो बीच में धर्मशाला पड़ती थी। मैं जो ही उधर से निकलता, आप जैसा कोई न कोई यात्री मेरे को बुलाता, दस की नोट पकड़ाता, चार रुपया मैं खाता, चार रुपया दोस्तों को खिलाता, दो रुपया ले जाके पिताजी को टिकाता। अपन तो पांचवी से ही कमाऊ है, अपना धंधा पांचवी में ही चल पड़ा। घर में टेंशन। मैं, मेरी पत्नी, मेरी बच्ची एक जाति जीवन में खाना खा रहे थे। अचानक बच्ची के दोने में से दाल झूल गई। दोना अपने इधर राजस्थान के अंदर वो दाल सब्जी रखने वाले पात्र को कहते हैं। उस दोने में से दाल ढुल गई। मेरी पत्नी ने बच्ची को डांटते हुए कहा, देखती नहीं है दोने में से दाल ढोल दी। बच्ची मस्ती में बोली, मम्मी मम्मी मैं क्या करती, दोना पापा जैसा था। ये संकट है विकलांगों के। वो मेरे एक बच्चे, मेरे बच्चे को एक कांच के ग्लास में दूध दिया, दूध उसने पी लिया, टी टेबल के ऊपर कांच का ग्लास रखा, अचानक वो कांच का ग्लास फूट गया। तो मेरी पत्नी ने बच्चे को डांटते हुए कहा कि देखता नहीं हर बार कुछ न कुछ तोड़ फोड़ किया करता है, अब की बार कुछ तोड़ा फोड़ा तो तेरी दोनों टांगे तोड़ दूंगी। बच्चा उसी मस्ती में बोला, मम्मी मम्मी पहले ये बताओ पापा ने क्या फोड़ा था। ये, ये आनंद है विकलांगों के। तब पढ़ता हूं आदरणीय चेयरमैन साहब का आज जन्म दिवस है, मोहब्बत का व्यक्तित्व है वो। अगर आप लोग भी तमाम लोग चेयरमैन साहब से मोहब्बत करते हैं तो आज जन्म दिवस पर एक बार समूचा सदन दोनों हाथ ऊपर उठाकर तालियां बजाकर आपका अभिनंदन करें। हम विकलांगों की अलग मस्ती है, कभी टेंशन में नहीं रहते। क्या हुआ?
जो आदमी जिस धंधे का होता है पट्टा वो वैसा ही काम करता है। एक कपड़े का व्यापारी दिन भर कपड़ा फाड़े, वही काम रात को दो बजे पत्नी के पास करे। नींद में ही बोल रहा है, एक मीटर, दो मीटर, सर। पत्नी ने एक घुमा के दी, बेवकूफ, ये तेरी दुकान नहीं मेरी साड़ी है। अच्छा, ट्रैफिक पुलिस वाला चौबीस घंटा एक ही काम करता है, चल साइड में लगा, चल साइड में लगा, रसीद बनवा, चल साइड में लगा, रसीद बनवा। वही काम रात को दो बजे नींद में पत्नी के पास करे, नींद में ही बड़बड़ा रहा है, चल साइड में लगा, चल साइड में लगा। पत्नी ने एक खींच के दी, बेवकूफ तू ही तो नो एंट्री में घुस रिया। ये माइक वाला चौबीस घंटा एक ही काम करता है, hello mic test, hello mic check, hello mic check. अब यही काम रात को दो बजे नींद में पत्नी के पास करे, hello mic check, hello mic check. पत्नी ने खींच के एक दी, बेवकूफ माइक ही चेक करेगा कि प्रोग्राम प्रोग्राम भी शुरू करेगा। यह आनंद है। लंगड़ा आदमी, लंगड़ा आदमी राह चलती किसी महिला को छू ले, दीपा सैनी सुनना, लंगड़ा आदमी राह चलती किसी महिला को छू ले तो महिला यही कहेगी, इसमें इसकी नहीं भूल है, लंगड़ा है बेचारा, किस्मत का है मारा, लंगड़ा है बेचारा, किस्मत का है मारा। उल्टा हाथ में हाथ रख के पूरी सड़क पार करवाती है। उस समय हम लंगड़ों की आत्मा तृप्त हो जाती है। उल्टा हाथ में हाथ रख के पूरी सड़क पार करवाती है, उस वक्त हम लंगड़ों की आत्मा तृप्त हो जाती है। और तो और बस में चढ़े तो सीट विकलांगों के लिए आरक्षित, सब देते हैं टिकट का रुपया, तो हम देते हैं केवल पैसे पच्चीस, पिचहत्तर परसेंट छूट है। ट्रेन में बिल्कुल फ्री, साथ में एक अटेंडेंट और फ्री। ये मनोज गुजर मेरे को दूर दूर कवि सम्मेलन में ले जाता है। और तो और बस में चढ़े तो पिचहत्तर परसेंट छूट। अच्छा, ये विकलांग भी कई तरह के होते हैं। एक आंख से अंधा विकलांग, एक कान से बहरा विकलांग, एक पैर से लंगड़ा विकलांग, एक विकलांग होता है वो हकला करके बोलने वाला, वो भी बड़ी मस्ती देता है। एक क्रिकेट की टीम में कैप्टन फंस गया, मैच रेफरी का हेड चाहिए हेड मांगना, टेल चाहिए टेल मांगना, मैं सिक्का उछाल रहा हूँ, तो उसने जो ही सिक्का उछाला तो वो बोला हाँ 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 यही।
ये ये आनंद है विकलांगों का। वो एक विमान में यांत्रिक यांत्रिक खराबी आ गई। एयर होस्टेस ने कहा सभी यात्री लोग अपने अपने पैराशूट संभाले, इमरजेंसी गेट की तरफ जाए, अपने मन में दस गिने और कूद जाए। तो वहां भी एक हकला फंसा हुआ, वो बोला मैं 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 मैडम एक बार फिर से समझाओ। एयर होस्टेस ने कहा तू दस तक मत गिनना, तू तीन में ही कूद जाना, आनी तो तेरी फाइल नहीं चले जाएगी। ये आनंद है विकलांगों का। वो एक गीता प्रेस गोरखपुर वाले ने दस हजार गीता छपवा दी। दस हजार पहले से पड़ी हुई, वो बिक नहीं रही। उसने अखबार में विज्ञापन निकलवा दिया, कोई भी बेरोजगार युवक संपर्क करे, गीता बेचकर व्यापार प्राप्त करे। तो वहाँ तीन सौ चार सौ लोगों की लाइन लगी, उसमें एक सत्तरवें नंबर पर हकला फंसा हुआ। वो भी बोला मैं भी गीता बेचूंगा। मैनेजर ने कहा इनसे नहीं बिक रही, तू क्या बेचेगा? वो बोला नहीं नहीं, प, प, पूरी गारंटी के साथ। मैनेजर ने कहा इसको बीस गीता दे दो, पचास गीता दे दो, ये सब लोग बीस दिन में बेच देंगे, ये पचास दिन के अंदर बेच देगा, इसका काम हो जाएगा। तो उसको पचास गीता दे दी जाती है, वो फटाफट शहर के अंदर जाता है। शाम को तीन बजे इंटरव्यू खत्म हो नहीं और वापस आ जाता है। बोले पा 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 पचास और दो। मैनेजर ने कहा यार तेरी नौकरी पक्की, तेरा वेतन दुगुना, पर पहले ये बता तेने इतनी जल्दी बेची कैसे? वो बोला कुछ नहीं, घर घर गया, घंटी दबाई, दादा दरवाजा खुला, मैंने कहा ये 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 गीता है, ख, ख, खरीद रहा है कि पढ़ के सुनाऊं? तालियां मिलके बजा रहे हो कि पढ़ के सुनाऊं? और तो और बस में चढ़े तो सीट विकलांगों के लिए आरक्षित, सब देते हैं टिकट का रुपया, तो हम देते हैं केवल पैसे पच्चीस। और भाई साहब मैं लंगड़ा हूं एक रुपया दो रुपया, भाई साहब मैं लंगड़ा हूं एक रुपया दो रुपया। मैं एक बस में ऐसे ही कर रहा था तो एक आदमी ने मेरे हाथ में पांच का सिक्का रखा। मैंने उसको ऊपर से नीचे तक देखा और मैंने कहा भाई साहब पहले तो आप बीस देते थे। वो बोला मैं कुंवारा था बीस देता था, शादी हो गई पंद्रह दिए, फिर मेरे एक बच्चा हुआ दस दिए, अब मेरे दो बच्चे हो गए इसलिए पांच दे रहा हूँ। मैंने कहा अच्छा मेरे पैसे से ही घर चला रही है। और तो और बस में चढ़े तो सीट सब देते हैं टिकट का रुपया, तो हम देते हैं केवल पैसे पच्चीस। और भाई साहब मैं लंगड़ा हूँ एक रुपया दो रुपया, भाई साहब मैं लंगड़ा हूँ एक रुपया दो रुपया करके पूरी बस का चक्कर लगाता है। जितना टिकट नहीं देता उससे चार गुना ज्यादा कमाता है, उसमें उसके बाप का क्या जाता है। इसलिए, इसलिए लंगड़े होने पर समझे न जरा अपमान। और एक पंक्ति अगर खुद पर व्यंग करके देश की विसंगति पर कह दियो, विकृति को आकृति बनाने का काम किया हो, तो तमाम राजनीतिक दुसाले हटा करके इस एक पंक्ति पर पूरे सदन की तालियां चाहता हूं कि इसलिए, इसलिए लंगड़े होने पर समझे न जरा अपमान। ये एक पंक्ति मुझे इसलिए पढ़नी पड़ती है कि जब पुलवामा के अंदर मेरे एक साथ सेना के 45 जवान जब इस हिंदुस्तान में शहीद हो जाते हैं, तब एक पंक्ति बलवंत पल्लू पढ़ता है कि इसलिए लंगड़े होने पर समझे न जरा अपमान, क्योंकि लंगड़ा हो गया हिंदुस्तान, क्योंकि लंगड़ा हो गया हिंदुस्तान। कविता खत्म हुई, ताली बजाओ। एक कविता विशेष आपके आनंद के लिए पढ़ता हूं, उसमें आपको बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना। इसका थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ा दे भैया, गला बैठ रहा है। हेलो, हाँ बस। एक कविता विशेष राजस्थानी भाषा के अंदर पढ़ता हूँ। राजस्थानी भाषा रंग रंगीली भाषा, मेवाड़ में अलग, ढूंढाड़ में अलग, मारवाड़ में अलग। अपने एक राजस्थान का आदमी झारखंड में चला गया, वह कमरा किराए लेने के लिए गया। अपने इधर खटोड़ा खाट को कहते हैं, उधर खटोड़ा पत्नी को कहते हैं। वो वहां पर कमरा किराए लेकर रहने लगा। फिर दिवाली की छुट्टियों में आने से पहले उस मकान मालिक ने पूछ लिया, तेरे पास खटोला है कि नहीं? तू खटोला नहीं लाया? वो बोला, आपकी बार सामान ज्यादा था, आपकी बार जाऊंगा तो ले आऊंगा करके वो दिवाली की छुट्टियों के अंदर फिर राजस्थान के अंदर आता है। फिर राजस्थान के अंदर आने के बाद में दिवाली का त्योहार व्यौहार मना के सामान वामान लेकर के वापस जाता है। जाता ही मकान मालिक ने पूछा, तेरे पास खटोला नहीं लाया तू? वो बोला, आपकी बार सामान ज़्यादा था, अगली बार जाऊंगा तो ले आऊंगा करके वो तीन चार महीना वहाँ और रहता है। इस बीच में उसकी पत्नी को दया आ जाती है, एक चारपाई उसके घर के अंदर फालतू पड़ी रहती है, वो उसको दे देती है। चार महीने बाद वो होली की छुट्टियों में फिर राजस्थान आता है, होली की मस्ती लेकर के, आनंद लेकर के, सामान लेके फिर वो जाता है झारखंड। जाता ही मकान मालिक फिर तैयार, बोला तू खटोला नहीं लाया क्या? वो बोला मेरे को खटोला लाने की क्या जरूरत, मेरा काम तो आपके खटोले से ही चल रहा है।
वो बोला ये ऐसा वैसा नहीं होता। बोले कैसे नहीं होता, पिछले चार महीने से तो ऐसा ही हो रहा है। ये भाषा की मस्ती है, ये भाषा का आनंद है। राजस्थानी भाषा की एक कविता विशेष सुनाता हूं, पूरा आनंद लेना, इसमें आपको दिमाग नहीं लगाना है क्योंकि मैंने लिखने में ही नहीं लगाया। ये कविता मैं दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में पढ़ रहा था, उस समय साहेब सिंह जी वर्मा मुख्य अतिथि थे। रात को दो बजे कवि सम्मेलन खत्म हुआ, साहेब सिंह जी वर्मा ने मेरी पीठ थपथपाई और कहा शाबाश बल्लू, समझ में कुछ नहीं आया पर मजा आ गया कि गत नवरात्रि में मेरे शरीर के अंदर गांधी जी आए। गांधी जी क्या कहते हैं, किस तरीके से कहते हैं, आनंद लेना मजे लेना। के हइये पेड़ा हच पेड़ा गांधी डमू गांधी डमू गांधी डमू गांधी डमू गांधी डमू ए हट। ऐसा आप सबको करना है। मूड में आ जाओ, दशहरे की मस्ती में आओ, सबको हाथ करके बोलना है। फिर से पढ़ता हूं क्या ये पेड़ा हच पेड़ा गांधी डमू गांधी डमू गांधी डमू ए हट। बस मुखर हो जाना, मस्ती लेना। पढ़ता हूं पंक्तियां कि देश ने मैं आजाद करायो, देश ने मैं आजाद करायो, वरना रोटी जेल में રહ્યો मुं, सत्याग्रह भी करी नाख्यो, एनो यो मन इनाम आल्यो, नाथूरामे मारी नाख्यो, एवो केम करी नाख्यो। हट। गांधीडो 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 गांधीडमो गांधीडमो हइये पेड़ा हट पेड़ा है हट। आवाज नहीं आई। फिर से पढ़ता हूं। देश ने मैं आजाद कराव्यो, वरना रोटी जेल में રહ્યો મો, સત્યાગ્રહ भी करी નાખ્યો, એને you मन इनाम આલ્યો, નાથુરામે મારી નાખ્યો, એવો કેમ કરી નાખ્યો. अब तक जो लोग नहीं बोले, इधर से इधर से इधर से सबकी आवाज आनी चाहिए और लगना चाहिए कि आज चेयरमैन साहब के जन्म दिवस पर हम इस कवि सम्मेलन का उत्साहपूर्वक आनंद ले रहे हैं। किसी ने पूछा बापू इतने साल बाद क्यों आए और इस बलवंत बल्लू के दिल में क्यों समाए? तब बापू के देशरी दशा देखने आयो, देशरी दशा देखने आयो। नरेंद्र मोदी अटे चढ़ियो बुखार नहीं उतारे, विदेशिया ने नहीं भगावे, तीन सौ सित्तर हटाई ना की, राम को मंदिर बनाई ना क्यों, महंगाई ने वधाई ना की, बेरोजगारी मटाड़ी नाखजे, नहीं तो इंद्राड़ी वजू बुलाई लूंगा है। हट! गांधीडो गांधीड़ो गांधीडमो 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 हയ്य पेड़ा हुट्ट पेड़ा ए। बात उठते उठते पता लगा तो सोनिया गांधी भी आई। वही के बापू मेरे लिए। तो बापू के सोनियाड़ी तो हमरी ले जे, सोनियाड़ी तो हमरी ले जे, घर में थे खूब लड़ा जो, मीन का वजू थे झगड़ा जो, ने बाहर वारो आंख दिखावे एको करी पड़ी जाजू है। गांधीड़ो गांधीड़ो गांधीडमु गांधीडमु हയ്य पेड़ा हुट्ट पेड़ा ए। अंतिम पंक्तियां पढ़ता हूं, थोड़ा और मुकर होना, मेरी थकान को दूर कर देना। लगभग चार पांच महीने से मैं कवि सम्मेलनों में नहीं जा रहा हूं चेयरमैन साहब। मेरे वहां पर ऋषभदेव के अंदर आचार्य भगवान पुलक सागर जी का चातुर्मास है। जैन संत बहुत बड़े जैन संत हैं, मैं भी जैन हूं, पर आचार्य भगवान ने मुझे आदेशित कर दिया था कि मेरे चातुर्मास तक बलवंत बल्लू न कोई बाहर जाएगा न किसी कवि सम्मेलन में जाएगा। आज आप चेयरमैन साहब की मोहब्बत और बुद्धि प्रकाश का प्रेम मेरे को यहाँ पर खींच करके लाया है। मैं अंतिम चार पंक्तियां पढ़ता हूं, मुखर होकर के मजे देना कि, कि बात उठते उठते पता लगा तो मायावती भी आई। वही के बापू मेरे लिए, तो बापू के चार दड़ा तन राज मल्ले तो मायाड़ी तू लेतरा की, चार दड़ा तन राज मल्ले तो मायाड़ी तू लेतरा की, एक नंबर री थू दड़ी है, एक नंबर री थू गदड़ी, तने आए कणे बुलायो आए थकी बात। गांधीड़ो गांधीड़ो गांधीडमो गांधीडमो हയ്य पेड़ा हुट्ट पेड़ा है। जा रहा हूं, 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 मैं जा रहा हूं, मैं जिसको भी कुछ पूछ लेना फिर मिलूंगा, राहुल को लाऊंगा। हे।
बलवंत बल्लू ने उस मुकाम पर इस कवि सम्मेलन को वापस जीवंत बनाया जब सब श्रोता बहुत थक चुके थे, क्योंकि वीर रस में आदरणीय योगेंद्र जी ने एक बड़ी पारी खेली और हम जानते हैं कि कल आपका बड़ा उत्सव भरा माहौल रहेगा दिन भर में। और चेयरमैन साहब ने बहुत समय दिया, पूरे beawar शहर की तरफ से, हमारी तरफ से बधाई, शुभकामनाएं। हाँ, जब तक सुन रहे हैं सुना रहे हैं, क्योंकि सुबह बहुत काम है और दिन भर आपकी व्यस्तता रहेगी।
हाँ हाँ ठीक है ना। हमारी शुभकामनाएं आपको। आइए, मैं इस मुकाम पर आदरणीय, हाँ मेरा भी होगा, डॉक्टर कविता किरण, जिन्होंने माँ सरस्वती की वंदना से इस कवि सम्मेलन को प्रारंभ किया था, उनके प्रेम प्यार के, श्रृंगार के, मनोहार के गीतों को, छंदों को, उनका स्वर, सौंदर्य, साहित्य तीनों ही वर्णनीय हैं, जिन पर लंबे लंबे निबंध लिखे जा सकते हैं। एक ऐसी कवयित्री है जिनको सुनना एक अनुभूति होता है, लेकिन इस कवि सम्मेलन में जिस मुकाम पर बलवंत बल्लू ने पढ़ा, ये बहुत ही कठिन डगर थी पनघट की। वहां पर अगर इसने अपनी मटकी में जल भर लिया हो गहराई तक जाकर आपके हृदय में, तो एक बार जोरदार तालियां भाई बलवंत बल्लू के लिए बजा दी जाए। आदरणीय कमिश्नर साहब बैठे हैं कि गए? अच्छा, सब गए। अच्छा ठीक है ना, कोई बात नहीं। अजी आप हो अभी तो, आप कहाँ जा रहे हो भाई साहब? किसके घर जा रहे हो? नहीं, आप देखने में समाज सेवी लगते हैं। ऐसे लोगों पे कई घरों की जिम्मेदारियां रहती है। मैं आप सबके बीच जिन्हें बुलाना चाहता हूं वो प्रेम की कवयित्री है, संवेदनाओं के गीत भी लिखती हैं, लेकिन उन्हें इस मुकाम पर सुनने के लिए आपको चैतन्य रहना पड़ेगा। अर्चना के दिए हैं जला लीजिए, वाह वाह करो। हाँ, करने करते रहो, करने से होता है। हमारे पूर्वजों ने कुछ नहीं किया होता तो हम इतने होते क्या? अर्चना के दिए हैं जला लीजिए। देखो ब्यावर के कई लोग बड़े समझदार हैं, कई तो घर पे रह गए, छोटे छोटे बच्चों को भी यहाँ भेजा हुआ है। नहीं, वो भी वहां देश के लिए कुछ कर ही रहे हैं।
हमारे यहाँ देशभक्तों की क्या करें?
अर्चना के दिए हैं जला लीजिए, कोई
कोई रूठा हुआ है मना लीजिए,
हर अधर प्रीत से मुस्कुराने लगे, जिंदगी गीत है गुनगुना लीजिए। जोरदार तालियों से बुलाइए, आ रही है आदरणीय डॉक्टर कविता किरण। वाह, दाद दे रहे हो, खास दे रहे हो। हो गया?
हेलो, ठीक है।
हाँ पढ़ी निवेदन।
माँ वीणा पाणी को नमन करती हूँ। नवरात्रे संपन्न हो चुके हैं। शक्ति स्वरूपा माँ दुर्गा को नमन करती हूँ। 11 तारीख में काव्य पाठ के लिए मुझे आमंत्रित किया गया था और अब 12 तारीख लग चुकी है। दशहरा शुरू हो गया है। आप सभी को दशहरे की हार्दिक शुभकामनाएं देती हूँ। धन्यवाद। और साथ ही हमारे चेयरमैन साहब नरेश कनौजिया जी, जिनका आज जन्मदिन है, उनको पुनः इस माइक से ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएं देती हूँ। बरसों बाद मेरा ब्यावर की धरती पे आना हुआ है। ये परंपरा आज से शुरू हुई है। पहली बार नगर परिषद के द्वारा इस कवि सम्मेलन का आयोजन किया गया है, तो मैं नगर परिषद को भी बहुत बहुत साधुवाद देना चाहती हूँ। नगर परिषद का और साथ ही बुद्धि प्रकाश जी का आभार व्यक्त करती हूँ, जिन्होंने बरसों बाद मुझे यहाँ इस धरती से पुनः रूबरू होने का अवसर दिया। हमारे कलेक्टर साहब अभी हमारे बीच में बैठे थे, महेंद्र खड़गावत जी साहब। कुछ वर्ष पहले वो राजस्थान साहित्य अकेडमी के कार्यकारी अध्यक्ष थे। मैं उनका भी आभार व्यक्त करती हूँ। उन्होंने उस समय मुझे बहुत सारे राजस्थानी कवि सम्मेलनों में काव्य पाठ के लिए आमंत्रित किया था। आज यहाँ भी उन्होंने मेरा नाम प्रस्तावित किया, उनका भी आभार व्यक्त करती हूँ। ब्यावर की धरती मेरे लिए बहुत प्रणम्य है और वो इसलिए भी प्रणम्य है क्योंकि इसी धरती से मेरे अखिल भारतीय मंचों की विधिवत शुरुआत हुई थी और उस शुरुआत का श्रेय जाता है स्वर्गीय श्री सुरेंद्र दुबे जी को, जो आज हमारे बीच में नहीं है, लेकिन उनकी पावन स्मृतियों को नमन करते हुए मैं इस बात को यहाँ से, इस मंच से कहना चाहती हूँ कि मेरी अखिल भारतीय मंचों की शुरुआत ब्यावर की धरती से ही हुई।
बहुत अच्छा।
मैं जब नवविवाहिता थी, मुझे दो ही महीने हुए थे मेरे विवाह को, और मैं ब्यावर आई थी एक जैन साध्वी के दर्शनार्थ। सुरेंद्र दुबे जी ने मुझे अपने घर आमंत्रित किया, आतिथ्य सत्कार किया और उन्होंने मेरे सम्मान में एक काव्य निशा का आयोजन किया था, एक का, एक शाम कविता किरण के नाम। उस समय जबकि मैं मंचों से इतना परिचित भी नहीं थी, उन्होंने मेरे नाम पे एक शाम रखी। और कहीं श्याम अंगारा जी या श्याम तूफान जी, शिव तूफान जी कहीं सुन रहे होंगे तो वो इस बात के साक्षी हैं कि वो कार्यक्रम, वो निशा इतनी खूबसूरत हुई थी, उसमें शहर के बहुत ही प्रतिष्ठित अखबार और मीडिया कर्मी मौजूद थे और अगले दिन अखबारों में, सभी अखबारों में बहुत ही शानदार कवरेज इस कार्यक्रम की दी थी और मैं सुरेंद्र दुबे जी के इस योगदान को मैं कभी भूल नहीं सकती।
शिव तूफान। बहुत अच्छा।
उनका आभार व्यक्त करती हूँ। और आज बरसों बाद मुझे याद है मैं चांग गेट पे आई थी और रेड रोज़ क्लब का भी एक कार्यक्रम हुआ करता था। अनेक बार ब्यावर की धरती पर आई हूँ, लेकिन बहुत ही लंबा अंतराल आ गया और इस अंतराल को भरने के लिए मैं पुनः बुद्धि प्रकाश जी का आभार व्यक्त करती हूँ और नगर परिषद चेयरमैन साहब का आभार व्यक्त करती हूँ।
स्वागत।
बहुत अच्छा कवि सम्मेलन आप लोग सुन रहे हैं। एक अच्छा धारावाहिक देखने के लिए बहुत सारे विज्ञापनों को झेलना पड़ता है।
हम्म।
तो आप समझ गए होंगे अभी तक आप जो देख रहे थे और अब धारावाहिक आपके सामने है। मैं अपने क्रम में हूँ, आपने बहुत अच्छा सभी को सुना। एक निवेदन बस आपसे करना चाहती हूँ कि बहुत अच्छा योगेंद्र जी काव्य पाठ करके गए यहाँ से, बल्लू जी, दीपिका, सभी ने सभी ने बहुत अच्छा काव्य पाठ किया। बिल्कुल। देखिए, वीरस के कवि तो जैसा कि बताया गया कि बहुत ज़ोर से चीख चिल्ला के ही लोगों से तालियां डर बजा दे, बजवा देते हैं। घर में भले ही पत्नी के सामने इनकी गिग्गी बन जाती हो, लेकिन मंचों पर ज़ोर से चीख चिल्लाकर लोगों से तालियां बजवा ही लेते हैं। और हास्य रस के कवि हैं तो वो भी अपने चुटकुले, चुटकुलियों, टिप्पणियों से आप लोगों को हंसा देते हैं, गुदगुदा देते हैं। लेकिन गीत और गज़ल बहुत ही नाजुक विधा होती है,
बहुत नाजुक होता
बहुत ही नाजुक होती है। और इसको सुनने के लिए आपको अपना मन देना होगा और मैं आपका मन मांगती हूँ आपसे। पूरी रात से लंबी देर से अपनी प्रतीक्षा कर रही हूँ, बहुत देर से मेरा नंबर आया है, तो थोड़ी सी देर के लिए अगर आप संजीदा होकर मुझे भी सुन लेंगे।
हम्म। हाँ।
सबको इतना प्यार दिया है, मैं मुझे भी पूरा विश्वास है, मुझे भी आपका प्यार और समर्थन मिले।
भरपूर भरपूर कविता जी, स्वागत आपका।
चार पंक्तियों से शुरुआत करती हूँ, देखिएगा। अजाने रास्तों पर मैं भरोसा करके आई हूँ,
हम्म वाह।
अजाने रास्तों पर मैं भरोसा करके आई हूँ, तुम्हारे शहर में लंबा सफर तय करके आई हूँ, तुम्हारे शहर में लंबा सफर तय करके आई हूँ।
भरोसा।
मुझे भी आप अपने दिल में थोड़ी सी जगह दे दो, मुझे भी आप अपने दिल में थोड़ी सी जगह दे दो, गजल से गीत से दामन मैं अपना भर के लाई हूँ, गजल से गीत से दामन मैं अपना भर के लाई हूँ, गजल से गीत से दामन मैं अपना भर के लाई हूँ।
हम्म थोड़ा मॉनिटर खोलना। आहा। वाह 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 वाह। बहुत अच्छा कविता जी।
और मंच का भी ध्यान चाहूँगी खास तौर से, क्योंकि जिस मुकाम पर मुझे खड़ा किया गया है इतनी वरिष्ठ मैं हूँ नहीं, चाहे मैं उम्र में वरिष्ठ हो सकती हूँ लेकिन रचना में ये सभी मुझसे ज़्यादा वरिष्ठ हैं, लेकिन फिर भी मैं प्रयास करती हूँ।
ये भी आपकी ईमानदारी कम नहीं कि आपने स्वीकार किया कि आप उम्र में वरिष्ठ हो।
कोई महिला की ऐसी हिम्मत का है?
देखिए, उम्र की बात मत कीजिए, वरिष्ठ तो मेरे से बैठे हुए हैं कविता।
200 साल के अमेरिका के इतिहास में पहली बार किसी महिला ने कहा कि वो 35 साल की हो गई, अब चुनाव लड़ सकती है।
इस ईमानदारी के लिए तालियां बजा दीजिए एक बार। अच्छा, बुद्धि प्रकाश जी को पूरा यकीन था कि ये कविता, किरण जो है वो संभाल लेंगी।
अच्छा, बुद्धि प्रकाश जी को पूरा यकीन था कि ये कविता किरण जो है वो
क-, ये मंच, ये जो कवि सम्मेलन है, ये कविता से शुरू हुआ था और कविता तक आ गया है।
हम्म,
यानी इस मंच पर कविता का पूरी तरह से वर्चस्व है, मुझ तक आ गया है। तो मैं कविता की ही बात आपसे करूंगी।
सुनाइए।
चार पंक्तियां अपने परिचय की आपके बीच में पढ़ती हूँ, सुनिएगा और समर्थन करिएगा।
जिंदाबाद।
कि कविता की फुलवारी हूँ, किरणों की केसर क्यारी हूँ, नाम है कविता किरण मेरा, अंधियारों से ना हारी हूँ।
हम्म,
कभी भोर हूँ कभी निशा हूँ, फूल कभी चिंगारी हूँ, और छोटी सी एक किरण हूँ लेकिन सौ सूरज पर भारी हूँ।
वाह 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 वाह,
छोटी सी एक किरण हूँ लेकिन सौ सूरज पर भारी हूँ।
हाँ, क्या दर्प है, बहुत अच्छे।
छोटी सी एक किरण हूँ लेकिन सौ सूरज पर भारी हूँ।
आह,
तो नवरात्रि अभी अभी समाप्त हुए हैं। नारी के महत्व को, उसकी महिमा को चंद शब्दों में बांधना बिल्कुल भी संभव नहीं है। तब एक दोहा मैंने लिखा है, बुद्धि प्रकाश जी सुनिएगा, कि नारी पर नारे लिखे ये जग भले हजार, नारी पर नारे लिखे ये जग भले हजार, मगर बिंदु में सिंधु का कैसे हो विस्तार, मगर बिंदु में सिंधु का कैसे हो विस्तार।
स्वागतम। नारी पर नारे लिखे, आहा, सिंधु का कैसे हो विस्तार, बहुत अच्छे,
बहुत बहुत धन्यवाद। और श्रृंगार की कवित्री हूँ, प्रेम प्यार की बात करती हूँ और बड़ी नाजुक सी विधा है, जैसे मैंने आपको पहले ही कहा था, तो संभाल लीजिएगा।
स्वागतम।
प्रेम प्यार की स्थितियाँ अभी हमारे देश में बहुत ही बदल चुकी हैं, इसकी परिभाषाएं बदल गई हैं। ये व्हाट्सएप की पीढ़ी है, फेसबुक की पीढ़ी है, और इस युग में प्रेम की जो परिभाषा है, मैं एक चार पंक्तियों के माध्यम से आपके बीच में रखती हूँ और आप सहमत हो तो मेरा समर्थन करिएगा।
हम्म,
कि न तुझको ही मोहब्बत थी, न मुझको ही मोहब्बत थी,
न तुझको ही मोहब्बत थी, न मुझको ही मोहब्बत थी,
न तुझको ही मोहब्बत थी, न मुझको ही मोहब्बत थी, तेरी अपनी ज़रूरत थी, मेरी अपनी ज़रूरत थी।
तुझको मुझको, आ क्या सत्य कह दिया, आहा,
और आगे सुने कि गरज से जो किया जाए नहीं वो प्यार होता है, गरज से जो किया जाए नहीं वो प्यार होता है, और जो शर्तों पर किया जाए फकत व्यापार होता है।
ये है कविता किरण। आहा, आ वाह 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 कविता जी, क्या कहने आपके, जिंदाबाद।
जो शर्तों पर किया जाए फकत व्यापार होता है। बहुत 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 धन्यवाद। और पंक्तियां पढ़ती हूँ, देखिएगा।
कि इबादत कौन करता है, इनायत कौन करता है, सभी हैं लूटने वाले, हिफाजत कौन करता है।
हाँ वाह।
भ्रमर की गुनगुनाहट से ही अब हर फूल डरता है, सभी खिलवाड़ करते हैं, मोहब्बत कौन करता है।
आ भाई वाह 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 वाह।
सभी खिलवाड़ करते हैं, मोहब्बत कौन करता है।
क्या श्रोता है भाई, वाह, हर अच्छी चीज को बढ़िया से सुनते हैं। हाँ
और साहब, प्रेम में हम बहुत सारी दुश्वारियाँ होती है, प्रेम करना आसान नहीं होता है। तब चार पंक्तियाँ पढ़ती हूँ, देखिएगा। कि तुम्हारे हो के भी हम तो तुम्हारे हो नहीं पाए,
हाँ हाँ
तुम्हारे बाजुओं में सर छुपा के रो नहीं पाए,
वाह, फलसफा है, वाह वाह।
उड़ाई इस कदर नींदें जमाने की जफाओं ने, उधर तुम सो नहीं पाए, इधर हम सो नहीं पाए, उधर तुम सो नहीं पाए, इधर हम सो नहीं पाए, उधर तुम सो नहीं पाए, इधर हम सो नहीं पाए।
वाह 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 वाह। बहुत अच्छे।
और चार पंक्तियां और देती हूँ, बड़ी नाजुक सी, संभाल लीजिएगा।
हम्म
कि मेरी यादों से पल भर भी नहीं आराम लेता है,
हाँ, मेरी यादों से पल भर भी नहीं आराम लेता है।
सुना, सुना है नींद में अक्सर वो मेरा नाम लेता है, सुना है नींद में अक्सर वो मेरा नाम लेता है, शरारत से किरण यूं भी कभी वो काम लेता है, जो मैं उंगली थमाऊं तो कलाई थाम लेता है, जो मैं उंगली थमाऊं तो कलाई थाम लेता है, जो मैं उंगली थमाऊं तो कलाई थाम लेता है।
हाँ क्या आंदोलन है यार। आ वाह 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 वाह। भाई कमाल है कविता जी, जवाब नहीं आपका।
और चार पंक्तियां और हाजिर करती हूँ, देखिएगा। देखिए, नायिका जो होती है वो अपने नायक से जो कुछ भी चाहती है, अगर वो उससे मिल जाता है तो वो पूरी तरह से समर्पित हो जाती है। चार पंक्तियां पढ़ती हूँ, देखिएगा।
स्वागत है।
कि जहाँ देखूं जिधर देखूं मोहब्बत ही मोहब्बत है, जहाँ देखूं जिधर देखूं मोहब्बत ही मोहब्बत है, तुम्हारे दिल की दुनिया तो बड़ी ही खूबसूरत है।
मोहब्बत ही मोहब्बत है। आ
कि जहाँ देखूं जिधर देखूं मोहब्बत ही मोहब्बत है, तुम्हारे दिल की दुनिया तो बड़ी ही खूबसूरत है, और यहीं रहना है अब मुझको, कहीं बाहर नहीं जाना, यहीं रहना है अब मुझको, कहीं बाहर नहीं जाना।
वाह। कहीं बाहर नहीं जाना। आहा।
यही अब मेरी जन्नत है, यहाँ मेरी हुकूमत है।
वाह।
यही अब मेरी जन्नत है, यही मेरी हुकूमत है। तो बहुत सीधी सादी भोली होती है हमारी नायिकाएं जो प्रेम के चार बोलों से समर्पित हो जाती हैं। एक गज़ल के चंद अशार पढ़ना चाहती हूँ और उसके बाद श्रृंगार का गीत पढ़ूंगी, सुनिएगा।
स्वागत है।
गज़ल में कहते हैं कि नए नए प्रयोग करने चाहिए, नई रदीफ, नई नया काफिया हो तो कहा जाता है कि हाँ गज़ल पे कुछ मश्क हुआ। मैं एक बिल्कुल ही नई रदीफ की गज़ल आपके सामने रखती हूँ, सुनिएगा।
इरशादम।
कि मोहब्बत और किसी अनजान से, उफ, बस ये उफ आपकी निकलनी चाहिए, आपकी निकलनी चाहिए, ये उफ आपकी निकलनी चाहिए पूरी गज़ल में।
ओ।
मुझे भी अपने जीवन होने का एहसास दिला दीजिएगा कि मोहब्बत और किसी अनजान से, उफ, उलझना और दिले नादान से, उफ, कि मोहब्बत और किसी अनजान से, उफ, उलझना और दिले नादान से, उफ।
लेट कहा आपने। सुनिए। उफ। उफ। उफ।
और शेर देखिए कि अचानक फोन क्या आया किसी का, अचानक अचानक फोन क्या आया किसी का, लगी हैं धड़कनें सब कान से, उफ, कि अचानक फोन क्या आया किसी का, लगी हैं धड़कनें सब कान से, उफ।
उफ। अच्छा है यार, क्या प्रयोग है। सपोर्ट कर।
और शेर देखें कि वो जिस शिद्दत से मुझको चाहता है, वो जिस शिद्दत से मुझको चाहता है, चली जाऊं न अपनी जान से, उफ, कि वो जिस शिद्दत से मुझको चाहता है, चली जाऊं न अपनी जान से, उफ।
टैप रखो यार। हाँ हाँ। उफ। हाँ उफ। जुम्बिश पैदा करती है।
ये उफ निकाली है वहां से।
फेरे में पानी में कंकर मार रही है।
और शेर देखें कि मैं उसकी जान हूँ, जाऊं तो कैसे, मैं उसकी जान हूँ, जाऊं तो कैसे, वो जीता है मुझे जी जान से, उफ, कि मैं उसकी जान हूँ, जाऊं तो कैसे, वो जीता है मुझे जी जान से, उफ।
हाँ हाँ मैं उसकी जाऊँ कैसे? उफ उफ। अच्छा प्रयोग है यार, मज़ा आ गया। उफ।
और शेर देखें कि मैं उसकी ख्वाहिशों को कैसे टालूं,
इरशाद, मैं उसकी ख्वाहिशों को कैसे टालूं?
मैं उसकी ख्वाहिशों को कैसे टालूं, वो देखे है बड़े अरमान से, उफ, कि मैं उसकी ख्वाहिशों को कैसे टालूं, वो देखे है बड़े अरमान से, उफ।
उफ उफ। आहा
और देखें कि मोहब्बत, शुक्रिया, कि मोहब्बत जब से है रूहों में उतरी, मोहब्बत जब से है रूहों में उतरी, महकते हैं बदन लोबान से।
आहा, हम्म।
उफ, कि मोहब्बत जब से है रूहों में उतरी, महकते हैं बदन लोबान से। उफ, और आखिर में मक्ता हाजिर करती हूँ और हासिल गज़ल शेर है, देखिएगा।
इरशाद।
कि किरण इस इश्क में इंसान तो इंसान,
हाँ। किरण इस इश्क में इंसा तो इंसा।
किरण इस इश्क में इंसान तो इंसान, फरिश्ते भी गए ईमान से। उफ, कि किरण इस इश्क में इंसान तो इंसान, फरिश्ते भी गए ईमान से।
हाँ।
उफ, और मोहब्बत और किसी अनजान से। उफ, अब तालियां बजा दीजिए एक बार, इतने भी मत डूब जाइए कि उभर के ऊपर ना आ सकें।
हाँ। <laughs>
तालियां बजाते रहिए और अपने जिंदा होने का एहसास मुझे देते रहिए।
भाई श्रोता बहुत है।
और श्रृंगार का एक अपना प्रतिनिधि गीत आपके बीच में मैं रखती हूँ, जिसके लिए मुझे जाना जाता है।
स्वागत है आपका।
अभी उम्र की बात कर रहे थे बुद्धि प्रकाश जी,
मैं नहीं कर रहा था, आप ही कर रहे थे।
हाँ नहीं, अभी आपने कहा ईमानदारी से बता दी, तो ईमानदारी से मैं एक चीज़ और बता दूं कि मुझसे जब भी कोई मेरी उम्र पूछता है तो मैं कहती हूँ, दो पंक्तियाँ कहती हूँ, आप तक पहुँचे,
हम्म हम्म
कि सभी कहते हैं बच्चों की सी है मासूमियत मुझ में, सभी कहते हैं बच्चों की सी है मासूमियत मुझ में, यही बातें किरण मुझको बड़ा होने नहीं देती, यही बातें किरण मुझको बड़ा होने नहीं देती।
हम्म। हाँ हाँ। बच्चों की सी है मासूमियत मुझमें। हाँ हाँ, क्या बात है, वाह कविता जी, वाह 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 वाह, जियो जियो, जिंदगी भर जियो,
तो मैं बड़ा होना भी नहीं चाहती। जी शुक्रिया।
बहुत अच्छे।
तो कहना ये चाहती हूँ कि स्त्री की उम्र चाहे जितनी हो जाए, लेकिन उसके मन के किसी कोने में एक 16 साल की नटखट किशोरी हमेशा मौजूद होती है, जो कभी भी उसके बचपन को बचपन का नहीं होने देती।
सोलह साल की ये लाइन दो बार बोलो।
तब ये गीत आपके सामने पढ़ती हूँ, आप गिनते रहिएगा कितनी बार मैंने बोला, ये आप गिनते रहिएगा और लास्ट में जोड़ करके हिसाब बता दीजिएगा और मेरी उम्र का अंदाज़ा लगा लीजिएगा। मैं अपना प्रतिनिधि गीत आपके बीच में रख रही हूँ और ये गीत अपने आपके घर आंगन की मिट्टी से उठाया गया गीत है।
स्वागत है आपका, अभिनंदन।
गीत का भाव सिर्फ इतना है कि लड़की जब किशोरावस्था से युवावस्था में प्रवेश करती है तो उसके मन में जो भाव घटित होते हैं और परिवार में जिस तरह उसके साथ व्यवहार किया जाता है, उसको मैंने इस गीत में कहने का प्रयास किया है।
हम्म, अच्छा गीत है,
सब टीवी पर वाह वाह क्या बात है मैं मैंने इस गीत को पढ़ा था और मिलियंस में इसके व्यूअर्स हैं। और यही गीत मैं जब भी विदेशों में भी जाती हूँ तो वहाँ श्रोताओं में ज़्यादातर बुज़ुर्ग लोग होते हैं, क्योंकि युवाओं में कवि सम्मेलनों का भी सुनने का इतना प्रचलन नहीं है। लेकिन वो लोग भी जब ये गीत सुनते हैं तो अपने आप को युवा महसूस करते हैं और मेरे स्वर में स्वर मिला के गाने लगते हैं।
जिंदाबाद,
तो आपसे भी यही निवेदन करती हूँ कि आप चाहे जिस उम्र के हों, जितनी भी महिलाएं यहाँ बैठी हैं वो ये समझें कि वो सोलह साल की नटखट किशोरियाँ हैं, और जितने भी लड़के बैठे हैं, जितने भी बैठे हैं, आप ये समझिए आप बीस साल के नवयुवक हैं।
स्वागत है आपका।
जी बिल्कुल, और आप उसी दौर में पहुंच जाइए और इस गीत को महसूस करिए। इस गीत में मैंने अधिक से अधिक मुहावरों का प्रयोग किया है, कहाँ तक सफल हुई हूँ देखिएगा और मेरे साथ साथ गाइएगा।
इनमें से कई तो हाँ अच्छा गीत है, इसको तबीयत से सुनो।
कि अभी अभी जो खेल के आई हाथी घोड़ा पाल की।
और हम्म।
अब साथ साथ तालियां भी बजाइएगा और समर्थन भी करिएगा और गुनगुनाइएगा भी, और इस कवि सम्मेलन को कवि सम्मेलन बना दीजिएगा कि अभी अभी जो खेल के आई हाथी घोड़ा पाल की, अब भी मेरे अंदर है वो लड़की सोलह साल की, जिसको भाए खूब कहानी विक्रम और बेताल की, अब भी मेरे अंदर है वो लड़की।
वाह।
बस ये पंक्ति मेरे साथ साथ गाइएगा कि जिसको कि जिसको खट्टी इमली अमिया खाने से अम्मा रोके, जानबूझ कर जिसको छू कर निकले बासंती झोंके, जिसको खुलकर हंसने पर हरदम दादा दादी टोके, जिसको देहरी से बाहर जाने के मिलते कम मौके, जिसको देहरी से बाहर जाने के मिलते कम मौके, तन्हाई में ऐसे तड़पे जैसे मछली जाल की, तन्हाई में ऐसे तड़पे जैसे मछली जाल की, अब भी मेरे अंदर है वो लड़की सोलह साल की।
बहुत अच्छे, वाह, क्या बात है, आ,
और अब आपके मन की बात कर रही हूँ कि जिसको एक दीवाना आधी रातों को खत लिखता है, जिसका फोटो वो हरदम अपने बटुए में रखता है, भंवरों का दल जिस गुल के खिलने का रास्ता तकता है, जिसकी एक झलक को पहरों चांद गगन में जगता है, जिसकी एक झलक को पहरों चांद गगन में जगता है, चौराहों पर चर्चा जिसकी हिरनी जैसी चाल की, चौराहों पर चर्चा जिसकी हिरनी जैसी चाल की, अब भी मेरे अंदर है वो लड़की सोलह साल की।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, हाँ हाँ, आहा, वाह,
और देखिए त्योहारों को मैंने कैसे ढाला है कि जिसकी देह में दीवाली है और आंखों में रंगोली, तितली पकड़े बागों में जो भंवरों के पीछे डोली, बाहर से तो चतुर बने लेकिन है भीतर से भोली, जो बातों ही बातों में अनजाने साजन की होली, जो बातों ही बातों में अनजाने साजन की होली।
वाह वाह,
और बड़ी भोली सी पंक्ति है, देखिएगा कि समझ नहीं है अब तक जिसको यौवन के सुरताल की, समझ नहीं है अब तक जिसको यौवन के सुरताल की, अब भी मेरे अंदर है वो लड़की सोलह साल की।
हम्म। वाह। वाह वाह।
और गीत का अंतिम बंद पढ़ती हूँ।
हम्म। बहुत अच्छा।
लड़की का स्वभाव सागर के लहरों की तरह होता है, उठता गिरता संभलता सा, तब ये अंतिम बंद पढ़िएगा, पढ़ती हूँ, सुनिएगा।
बाबू साहब बैठो, अब ये अंतिम बंद सुना रही है, उसके बाद कवि सम्मेलन वैसे भी अपने मुकाम पर है।
सुनिएगा कि जिस कि जिसमें थोड़ा तीखापन है और थोड़ा सा भोलापन, आधा बचपन झलके जिसमें और छलके आधा यौवन, जिसके रूप के आगे झुक जाती है शाहों की गर्दन, जिसने खुद को तक तक तोड़ दिए घर के सारे दर्पण, जिसने खुद को तक तक तोड़ दिए घर के सारे दर्पण।
वाह। आहा। आहा। दिए घर
और पंक्ति देखिएगा कि कभी अकड़ है पर्वत की तो कभी लचक है डाल की, कभी अकड़ है पर्वत की तो कभी लचक है डाल की, अब भी मेरे अंदर है वो लड़की सोलह साल की, अभी अभी जो खेल के आई हाथी घोड़ा पाल की, जिसको भाए खूब कहानी विक्रम और बेताल की, रहती जैसलमेर में बातें करती नैनीताल की, अब भी मेरे अंदर है वो
आहा। पाल की। बहुत अच्छा कविता जी,
लड़की सोलह साल की।
बहुत अच्छे कविता जी, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you.
और अंत में एक राजस्थानी गीत मैं पढ़ देती हूँ श्रृंगार का, क्योंकि राजस्थानी के लिए भी मैं जानी जाती हूँ और सालों बाद यहाँ पर आई हूँ और आप लोगों को सुना रही हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। अंत में एक राजस्थानी श्रृंगार का गीत आपके बीच में और पढ़ती हूँ। भूमिका बनाने का समय क्योंकि नहीं है, बहुत सारे, पूरी रात से आप लोग तालियां बजा बजा कर थके हुए हैं। सीधा सीधा गीत हाजिर करती हूँ। गीत की भावभूमि यही है कि जब गांव में कोई नायिका पानी भरने के लिए पनघट की तरफ जाती और लौटती है तो गांव के लोगों की दृष्टि जब उस पर पड़ती है तो उसको देखकर किस किस तरह की बातें करते हैं, वो आपके बीच में रखती हूँ, सुनिएगा
अरे मेरी बात सुनो, आप सारे गीत बहुत अच्छे हैं आपके, फिल्मों में भी आए होंगे, रुमाल आपका जो भी है, इनका बहुत प्रसिद्ध गीत है बूढ़ो पल्ले पड़ गयो रे, उस गीत का सुना, बड़ा अच्छा शानदार गीत है।
जी। अब ये सुन, सुना नहीं है तुम, सुन तो लो, सुन लो, नया गीत सुन लो।
अरे बहुत मस्त गीत है, सुनाओ ना।
आगे फिर जो आपकी मर्जी।
मैं चाहती हूँ सुन लो। हाँ सुनिएगा। नहीं मैं हाँ वो जिसकी फरमाइश बुद्धि प्रकाश जी कर रहे हैं, बुद्धि प्रकाश जी मैं भी चाहती हूँ कि आप भी, आपने भी सुना नहीं, आपको भी पता लगे कि मैंने नया नया अभी क्या क्या लिखा है।
अच्छा
सुनिएगा कि कोई केवे गोरी,
वाह,
कोई केवे गोरी थू महलारी रानी लागे, कोई केवे गोरी थू महलारी रानी लागे, कोई केवे के कोरा कलसारो पानी लागे, कोई केवे के कोरा कलसारो पानी लागे, पहली पहली प्रीत री पहली निशानी लागे, पहली पहली प्रीत री पहली निशानी लागे, कोई केवे के कोरा कलसारो पानी लागे, हो कोई केवे के कोरा कलसारो पानी लागे। और बंद देखिएगा कि हर कोई मार्ग में रोके टोके आता जाता, हर कोई हर हर कोई मार्ग में रोके टोके आता जाता, गांव गली पिण घट चौपाला पे होवे हे बाता, थारी छब तो थारी छब तो गोरी जानी पिछाणी लागे, थारी छब तो गोरी जानी पिछाणी लागे, कोई केवे के कोरा कलसारो पानी लागे, हो कोई केवे के कोरा कलसारो पानी लागे।
हाँ हाँ, वाह वाह, हाँ
और लहराती बड़खाती नदिया माए उफण तो पानी, थारे चढ़ता जो बन सामे सावण मांगे पानी हो, लहराती बड़खाती नदिया माए उफण तो पानी, थारे चढ़ता जो बन सामे सावण मांगे पानी, थारे सामे तो थारे सामे नुवी नुवी भी पुरानी लागे, थारे सामे नुवी नुवी भी पुरानी लागे, कोई केवे के कोरा कलसारो पानी लागे, हो कोई केवे के कोरा कलसारो पानी लागे।
हाँ हाँ,
पल में मुड़के बिजली पल में बादल ज्यों घरणावे, कदी लड़ावे नैण कदी या घूंघट में छुप जावे, थोड़ी थोड़ी भोली थोड़ी थोड़ी भोली और थोड़ी सियाणी लागे, थोड़ी थोड़ी भोली और थोड़ी सियाणी लागे, कोई केवे के कोरा कलसारो पानी लागे। और गीत का अंतिम बंद हाजिर करती हूँ, देखिएगा
बहुत बढ़िया।
कि थारी एक झलक ने छोरा दिन अर रात उड़ीके, मुर्दा रो मन धड़कन लागे जद थूसा में दिखे हो।
बहुत अच्छे, जिंदाबाद।
थारी एक झलक ने छोरा दिन अर रात उड़ीके, मुर्दा रो मन धड़कन लागे जद थूसा में दिखे। ढोला मारूरी ढोला मारूरी फेरू चेती कहानी लागे, ढोला मारूरी फेरू चेती कहानी लागे।
आहा,
कोई केवे के कोरा कलसारो पानी लागे, कोई केवे गोरी तू महलारी रानी लागे, हो कोई केवे के कोरा कलसारो पानी लागे, हो कोई केवे के कोरा कलसारो पानी लागे।
पानी लागे। बहुत अच्छे,
एक बार पुनः आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, ब्यावर वासियों का, नगर परिषद का, बुद्धि प्रकाश जी का। और मैं चाहती हूँ कि जैसा कि परंपरा तो डल ही चुकी है और अब ये कवि सम्मेलन प्रतिवर्ष इसी तरह मनाया जाता रहे। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद। हो गया अब तो।
ऐसा है, मेरी बात सुनो, कार्यक्रम तो हो गया, लेकिन ये सब लोग जो बैठे हैं ये कवि सम्मेलन के रसिक श्रोता लोग हैं। बुद्धि प्रकाश जी को सुने बगैर कोई घर थोड़ी जा सकता है। कमाल हो गया भाई, बहुत अच्छा सुना रही थी, बहुत बढ़िया सुनाया इन्होंने। बहुत सालों बाद यहाँ beawar में आई हैं कविता जी, और कविता जी ने देखो beawar में ही क्यों सुनाया ये भी बता देता हूं। beawar के ही लोग हैं जो कवि सम्मेलन में गीत विधा को जिंदा रख सकते हैं। आपने गीतों को जिस प्रकार से तवज्जो दी, मैं आपको प्रणाम करता हूं। वरना मैं सही बता रहा हूं आपको, गीत के लिए किसी को बुलाना बंद कर दिया गया कवि सम्मेलनों में। बुद्धि प्रकाश जी, मैं सैल्यूट करता हूं आपको कि टीम बनाते समय आप दो-दो गीतकारों को शामिल करते हैं, बहुत अच्छा लगा। वरना कवयित्रियों ने गीत लिखना बंद कर दिया साहब, गीतकारों ने गीत लिखने बंद कर दिए, क्योंकि वो जानने लग गए हैं कि गीत को सुनने वाले लोग लुप्त होते जा रहे हैं। इसलिए beawar की धरती का अभिनंदन करता हूं। बहुत आतुर हो रहे हैं आप तो भाई साहब। और वो देखो उधर जिल्ले इलाही, जैसे अनारकली अब नाचेगी। हाँ भाई साहब, आप जब कवि सम्मेलन नहीं होता तो कहाँ सोते होगे रात्रि को? बैठ जाओ अब, थोड़ा बैठ जाओ, आपसे कह रहा हूं। हाँ, ये हुई ना सर बात। मसनद लगी हुई है, इसका मतलब ये थोड़े ही कि आप लेट ही जाओ।
हाँ भाई साहब,
मसनद आपके सम्मान के लिए लगी हुई है। मैं बुद्धि प्रकाश जी को आमंत्रित कर रहा हूं। और बुद्धि प्रकाश जी दाधीच इस धरती के लिए नया नाम नहीं है साहब। बुद्धि प्रकाश दाधीच कोई हास्य का कवि है तो माफ करना, हास्य का कवि नहीं है। बुद्धि प्रकाश दाधीच कोई गीतकार है तो गीतकार नहीं है। बुद्धि प्रकाश कवि सम्मेलन का एक महोत्सव का नाम बुद्धि प्रकाश दाधीच है। थोड़ा चैतन्य होकर बैठना, बहुत भूमिका बनाऊंगा, ज्यादा अच्छा नहीं लगेगा। आज मुरारी बापू को कभी भी कार्यक्रम कराने की आवश्यकता होती तो देश में एक ही व्यक्ति को आवाज देते हैं, वो बुद्धि प्रकाश दाधीच, चाहे विदेश की धरती पर हो चाहे देश की धरती पर हो। और ऐसे कई संत लोग हैं, इनकी विद्वता से परिचित हैं, लेकिन आज मैं चाहता हूं अपनी विद्वता का परिचय न देकर इनकी मस्ती के साथ शामिल हो जाना। बुद्धि प्रकाश और मेरी औकात नहीं है। कुछ लोगों ने देखा कि ये वापस खड़ा हो गया और प्राण लेगा। मैं अत्याचार करने नहीं आया, मैं बुद्धि प्रकाश जी को आमंत्रित करने आया, लेकिन यहां आकर महसूस करता हूं कि बुद्धि प्रकाश जैसे विराट व्यक्तित्व को योगेंद्र शर्मा की वाणी आपके समक्ष आमंत्रित नहीं कर सकती। यहां जो लोग बैठे हैं, आकाश की फिजाओं में अपने हाथों को लहराकर बुद्धि प्रकाश का आमंत्रण बन जाइए। भाई बुद्धि प्रकाश दाधीच।
बहुत धन्यवाद भाई साहब। कितने ईमानदार कवि हैं योगेंद्र जी। इन्होंने खुद कहा कि आपको ऐसा नहीं लगे कि मैं आपके और प्राण पीने आ गया। और मतलब इन्होंने पहले पिए थे। बहुत अच्छा कवि सम्मेलन अभी आपने सुना है। मुझे लगता है कि अब इस कवि सम्मेलन के स्वरूप को थोड़ा बदलना चाहिए। बहुत देर हो गई अलग-अलग चित्रे से हुए। एक कैमरा स्टेज पर लगा दिया जाए, एक कैमरा पर्सन, एक कैमरा स्टेज पर लगा दो। और इस कवि सम्मेलन को जैसा कि इन्होंने कहा योगेंद्र जी ने कि मैं उत्सव हूँ, तो मज़ा तो तभी आएगा जब आप उत्सव मनाने के लिए खड़े हो जाएंगे और इस मंच के सामने आओ, कैमरा इधर लगेगा और देश के बाहर जितने देश हैं उन सब में भी ये सब चीज़ें सुनी जाएगी कि रात को एक डेढ़ बजे, एक तो बज ही गया होगा, डेढ़ बजे भी लोग रात को कविताएं सुन रहे थे। और अब मैं, क्योंकि ये माहौल ऐसा हो गया कि अब मैं फालतू लफाजियाँ नहीं करना चाहता, जो जो मुझे चीज़ें जगदम्बा ने दी है कुछ चीज़ें आपको सुनाना चाहता हूँ। हाँ हाँ, उस दिन बज गई थी। देखो उस समय में वहाँ के कार्यक्रम के सब लोग वहीं मौजूद थे। आज कराने वाले लोग भी विश्राम पर चले गए। वो जो कर्मचारी काफ़ी दिनों से लगे हुए हैं उन सबको भी कल बहुत सारी जिम्मेदारियां निभानी है। बार बार उधर से भी बटन दबाया जा रहा है। हाँ, पूरा आएगा।
हाँ, जो कुर्सी पर बैठे हैं अगर सामने आ जाएंगे तो अच्छा लगेगा यार। बस वैसे मैं जानता हूं आप सब बड़े लोग हो। हाँ, कुर्सी पर बैठने के बाद आदमी की थोड़ी सरक जाती है, कई चीजें समझ में नहीं आती जो समझ में आनी चाहिए थी। बहुत बरसों से हमने बहुत लोगों को कुर्सियों पर बैठे हुए देखा है। हाँ, कवियों से भी प्रार्थना, आप भी आ जाओ। हाँ आ जाओ, और क्या है, जब त्योहार ही बनाना तो फिर क्या है। कैमरा उधर लगाना, मेरे पर नहीं। हाँ, एक कैमरा ऐसा जो ऑडियंस पे। अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड। देखो कवि सम्मेलन तो हिट हो गया है तो यार। हाँ, मारी करवा चौथ का चांद मारा जीवड़ा ने मत रांद, छड़के जबर सबर को बांध, डील में घुंघरू बाजे रे, साजन जल्दी आजे रे, ओ परण्या बेगो आजे रे। हम्म, यही बनेगा राष्ट्रगीत अब। <laughs> इस मस्ती को प्रणाम करता हूं। देखो गीत में हास्य रस कैसे आता है, इसका मजा लेना। कि तीज त्योहारा मारा मन की रही कंवारी आस, तीज त्योहारा मारा मन की रही कंवारी आस, घर का बाग बगीचा सूखे कठे काट रियो घास, थारी अकल खा गई भैंस, तन्ने भावे क्यों परदेस, मारे पड़ी कालजे ठेस, नींद में बिजलियां गाजे रे, साजन जल्दी आजे रे, ओ परण्या बेगो आजे रे। रोजी रोटी का चक्कर मैं जब से निकले घर से। राजस्थान एक ऐसा प्रदेश जहां हजारों वर्षों तक हमारे पूर्वज युद्ध लड़ते रहे, सैकड़ों वर्षों तक हमारे यहाँ अकाल पड़े, इसलिए तो हम लोग यहाँ से कमाने के लिए दूर दूर तक गए, इसलिए भाषा हमारी दूर दूर तक पहुंची, हमारी मिठास दूर दूर तक पहुंची। कहावत बनी, जहां नहीं पहुंचे बैलगाड़ी वहां पहुंच गए। हाँ, कि रोजी रो। अच्छा, ऐसा नहीं कि राजस्थान का आदमी आदमी आनंद लेता है, ये राजस्थान की नारियां जब संपूर्ण पराकाष्ठाओं पर होती, इनसे कोई टकरा नहीं सकता। कमाने के लिए आदमी परदेश गया, बरसों तक लौट कर नहीं आया तो पत्नी ने समाचार भेजे, समाचारों पर समाचार भेजे, नहीं आया तो अंतिम समाचार भेजा। तो होली पर हलकारा भेजा, तीज पर भेजा सांडिया, जाने वाले आदमी का संडे समाचार। कि होली पर, और अगली पंक्ति पर तो आप सब उछलोगे कि होली पर हलकारा भेजा, तीज पर भेजा सांडिया, और गणगौर पर आयो रीजे, नहीं तो बठई मर जाजे रांडिया।
रोजी रोटी का चक्कर मैं जब से निकले घर से, अरे गोरी गोरिया गण गोरी काया रात रात भर तरसे, कब से बैठी मुखड़ो धोर, मीठा हुआ पेमली बोर, दिखा दे जबर जवानी जोर, कच्चा आम खिला जे रे। कच्चे आम में तो समझ ही गए होंगे, ये वही लोग हैं जो साल के साल गोंद के लाडू बनवाते रहते हैं कि मारा सरी की टाबरियां हर साल कैलेंडर छापे। अब इसके अर्थ आप लगाते रहना कि मारा सरी की टाबरियां हर साल कैलेंडर छापे, और यो जोबन को खाली कलशो कुण जाने कद धापे, थारा धन ने आगो बाल मारी सूनी सूनी साल, अब तो मेट सभी जंजाल, घर में थाल बजा रे साजन जल्दी आज रे, परण्या बेगो आज रे। गीत खत्म हो गया, ताली बजाइए। एक और गीत आपको सुना देता हूं बिना किसी भूमिका के, फटाफट फटाफट। हम्म, हाँ कि मोबाइल से मार गई मीठा मीठा बोल, ब्याही जी की जान ब्याण जी को मिस को। आजकल प्रेम प्यार मोहब्बत में दिल टूट जाए तो दर्द नहीं होता, असली दर्द तो तब होता है जब आप मोबाइल को चार्जर पर लगा कर जाओ, दो घंटे बाद आके देखो कि बटन दबाना तो भूल ही गए थे। <clears throat> राजस्थान में विमल जी भाई साहब लोकरंजन के दो बड़े पात्र होते हैं, एक तो ब्याही जी, दूसरे ब्याण जी। हाँ भार, हाँ ब्याही जी और ब्याण जी। और दुनिया में अकेला कल्चर है हमारा जिसमें आपस में गालियां देने से संबंध मजबूत होते हैं। हाँ, किसी भी देश में ऐसा नहीं होता। अरे देखो तो सही आप, बारात आती जिमने बैठती तो ब्याणियां सगियां गालियां देती है। अब तो उठो रे भूखा नारड़ाओ काई जीम्या जाशो रे कोठ्यार को राम रुखाड़ो। कभी कभी तो ये आपस में भी गालियां देती है, हाय मिसरी वाय मिसरी सबसे पहली तू ही पसरी, हाय दाखा वाय दाखा सगड़ा पहली तन चाखा। तो हमारे यहाँ रिश्ते मजबूत होते हैं। उस दौर में मैं आपको सुनाना चाहता हूं कि जब विज्ञान के नए आविष्कार होते हैं तो हमारे लोक संबंधों में क्या फर्क पड़ता है, इसका माधुर्य का मजा लेना आप। देखो दुनिया में चाहे कोई सी भी लैंग्वेज आप सीख जाओ, जर्मन सीख जाओ, इंग्लिश सीख जाओ, फ्रेंच सीख जाओ, स्पेनिश सीख जाओ, पर अंधेरी रात में कुत्ता पीछे पड़ जाओ तो मारवाड़ी में दुर्रा दुर्रा ही काम आता है। यही लोक लालित्य हमारे भाषा का। और अब तो विज्ञान के आविष्कार भले ही कितने हो गए हो, हमारे छोटे छोटे गांवों में भी कंप्यूटर की क्लासें चलने लग गई। कंप्यूटर की क्लास में एक लड़की से पूछा डाटा किसे कहते हैं, वो बोली साहब पानी की टंकी की टोंटी टूट जाए और उसमें जब डुच्चा फंसाते हैं उसी को डाटा कहते हैं।
मजा लेना आप, बहुत कम भूमिकाओं से सुनाता हूं। इसी अनुशासन, देखो बुद्धि प्रकाश दादीज को अनुशासनहीन होकर सुना जाता है, हाथ बांध कर नहीं, खोल कर, खिल कर, खुल करके। कि मोबाइल से मार गई मीठा मीठा बोल, मोबाइल से मार गई मीठा मीठा बोल, ब्याही जी की जान ब्याण जी को मिस कॉल मोबाइल से। और अब सीन देखना, बुढ़ापा में ब्याही जी के नखरा तो देख, दाढ़ी बनाए कर कियो कॉल बैक। फ्रेशनेस के साथ मोबाइल पर इतना ध्यान रखते हैं, भाई दी वीडियो कॉल हो जाए तो। बुढ़ापा में ब्याई जी के नखरा तो देख, दाढ़ी बनाए कर कियो कॉल बैक, और बार बार ऊपर का बटना न खोल, बार बार ऊपर का बटना न खोल, देवानंद की स्टाइल में डील खाव झोल, मोबाइल से मार गई मीठा मीठा बोल, ब्याही जी की जान ब्याण जी को मिस कॉल मोबाइल से। अब सीन देखना था अब ब्याण जी से बोलिया करके कमरान लोक। कुछ चीजें कॉन्फिडेंशियल होती है जो छोरे छापरों के सामने करने के नहीं होती है। ये बुजुर्ग लोग, हम वो जो पीछे विराजमान है, जो उठ नहीं पा रहे हैं अभी भी, जिनके गोडे जवाब दे गए, ये हमें कुछ सिखाना थोड़ी चाहते थे, ये तो हम ही नालायक हैं जो इनको देख देख के सब सीख गए। ब्याण जी से बोलिया करके कमरान लोक, मिस कॉल मारबा को पाड़ियो काई शौक, कहणो हो जो सांची सांची कह दे मुंडो खोल, कहणो हो जो सांची सांची कह दे मुंडो खोल, मैं अजय देवगन तुम्हारी काजोल, मोबाइल से मार गई मीठा मीठा बोल, ब्याई जी की जान ब्याण जी को मिस कॉल मोबाइल से। तो बात ने संभाल बा को करके जतन, ब्याण बोली गलती सु दब गयो बटन, बात ने संभालबा को करके जतन, ब्याण बोली गलती सु दब गयो बटन, माफ करो ब्याई जी बनाओ न मखोल, माफ करो ब्याई जी बनाओ न मखोल, था की घंटी बाजबा ममा को कई रोल, मोबाइल से मार गई मीठा मीठा बोल, ब्याई जी की जान ब्याण जी को मिस कॉल मोबाइल से। गीत खत्म होके ताली बजाइए। और अंत में सच्चा है अपना प्यार तो फिर किस जहां का डर, गुल बनकर गुलिस्तान वफा में खिलेंगे हम। अब की बार बिछड़ रहे हैं तो क्या हुआ, अगली बार ऐसे ही शानदार कवि सम्मेलन में फिर जरूर मिलेंगे हम। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की। नगर परिषद से अगर कोई प्रतिनिधि हो तो यहां आए और अपना आभार व्यक्त करें।
एक मुक्तक सुना देता हूं, एक मुक्तक सुना देता हूं। सर मैं आप सबको प्रणाम करता हूं। मेरा क्या कसूर है कि मेरा नंबर एक डेढ़ बजे बाद आता है। अरे उनकी भी सोचो, उनके जो कपिल जी, मनोज जी, सब पूरी टीम के साथ लगे हुए, इनको सुबह काम धंधे करने हैं, परेशान हो गए सब लोग। आप कह रहे हो? चलो मनोज जी का भी, आप सबका भी आग्रह है तो सुना देता हूँ। कुछ कुछ मुक्तक सुना दूं। गुल गुलशन से महकते जहान देखे हैं, ऐसे तो आनंद आ जाएगा। गुल गुलशन से महकते जहान देखे हैं, हमने मुश्किल में सिकंदर महान देखे हैं। अरे अहंकार क्या करना, जिन अंग्रेजों के साम्राज्य में सूरज नहीं डूबता था, आज उनके वायसराय की ड्रेस हमारे बैंड बाजे वाले पहनते हैं। भूल कर नाज न करना उधारी किस्मत पे, हमने बारिश में भी जलते मकान देखे हैं। गुल गुलशन से महकते जहान देखे हैं। एक और मुक्त चतुष्पदी का आनंद लेना। खूब तरक्की करने का हर पल हंगामा है। वाह करो। हाँ, कि मैं, मैं खो खो खेलता था, खो दिए बिना आगे नहीं बढ़ता था। खूब तरक्की करने का हर पल हंगामा है, यार दोस्त दुनिया भर के और रामा सामा है। पांच पांच हजार दोस्त तो लोगों के फेसबुक पे पड़े हुए हैं, हैं? एक अच्छा फेसबुक क्या है, हाथ में मोबाइल रहता तो आदमी लगा ही रहता है। एक आदमी ने फेसबुक पर पोस्ट किया, पंछी बनूं उड़ता फिरूं मैं मस्त गगन में, तो नीचे लोगों ने कमेंट किया, धरती पर आते ही सब्जी ले आना भवन में, वरना एक भी बाल नहीं बचेगा चमन में। हाँ, एक, एक मालकिन ने नौकरानी को डांटा, तीन दिन बिना बताए काम पर नहीं आई, तू कहां गई थी? वो बोली जी मैंने तो फेसबुक पर अपडेट कर दिया था कि मैं तीन दिन के लिए गांव जा रही हूं, और साहब ने तो कमेंट भी किया था, मिस you come सून। खूब तरक्की करने का हर पल हंगामा है। वाह करो यार दोस्त दुनिया भर के और रामा सामा है। और हास्य रस का मजा लेना। पर लाइफ में जब प्रॉब्लम आए फाइनेंशियल, लाइफ में जब प्रॉब्लम आए फाइनेंशियल, तो पता चले कि आपके सब मित्र सुदामा सुदामा है। एक और आनंद लेना। मुस्कुराहट के दम पर गम को सीना जान गए। हाँ देखो, हंसना हंसाना मनुष्य का विशेष अधिकार है, हंसना हंसाना। आपने कभी किसी जानवर को हंसते हुए नहीं देखा होगा। कोई जानवर हंसने लगे तो समझ लेना वह इंसान होता जा रहा है। पर अगर कोई इंसान होके नहीं हंसे तो समझ लेना प्रक्रिया प्रारंभ हो गई है। तो आपके आसपास खड़े हुए आदमी को देखते रहना, उसमें प्रोसीजर स्टार्ट तो नहीं हो गया है। मुस्कुराहट के दम पर गम को सीना जान गए, और पी करके बिना बहके तो समझो पीना जान गए। पीने वालों की दुनिया बड़ी अद्भुत होती है। एक अनपढ़ शराबी भी एक क्वार्टर के तीन पेग ऐसे बनाता है जैसे बहुत बड़ा साइंटिस्ट हो। एक तो आज मुझे ज्ञान दे रहा था, मुझे मेरा खुद का नाम बुद्धि प्रकाश है, मेरे खुद के ज्ञान देने की एजेंसी है, पर तकदीर में खोट हो तो चोट हो ही जाती है। बोला बुद्धि प्रकाश जी किसका रहा है किसकी रह जाएगी, सब मर जाएंगे ये विस्की रह जाएगी। मैंने कहा वाह रे मुस्कुराहट के दम पर गम को सीना जान गए, पी करके बिना बहके तो समझो पीना जान गए। और अब कविता वाले लोग जहां खड़े हैं अपनी उपस्थिति बताना। दर्द और कड़वे वचन भी जब सहन होने लगे, दर्द और कड़वे वचन भी जब सहन होने लगे, तब समझ लेना कि बुद्धि अब तुम जीना जान गए, तब समझ लेना कि बुद्धि अब तुम जीना जान गए। और अंत में सच्चा है अपना प्यार, चिरागों को आंखों में महफूज रखना, बहुत दूर तक रात ही रात होगी। तुम भी मुसाफिर हो हम भी मुसाफिर हैं, फिर किसी मोड़ पर जरूर मुलाकात होगी। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की। आदरणीय मनोज जी सबका आभार व्यक्त करें नगर परिषद की तरफ से।
नगर परिषद beawar की तरफ से यह प्रथम बार प्रयास था कि आप सबकी, आप सबने इतनी बड़ी संख्या में उपस्थित होकर जो प्यार और स्नेह हमारे आदरणीय कविगणों को दिया, उसके लिए beawar शहर की जनता का बहुत बहुत आभार। और सबसे ज़्यादा तीन दिवस में पहले तीन दिवस के शॉर्ट नोटिस पे हमारे सभी आदरणीय कविगणों ने जो हमको रेस्पॉन्स दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। और सबसे ज़्यादा आभार हमारे आदरणीय कवि श्री बुद्धि प्रकाश जी का, जिन्होंने केवल मात्र एक फ़ोन कॉल पे ही हमारा निमंत्रण स्वीकार किया और पूरे कार्यक्रम को इस रूप में अंजाम दिया कि आप सभी को यह कार्यक्रम पसंद आया। साथ ही मैं हमारे मीडिया टीम के पधारे हुए जे स्काई के मोनू भैया, राजस्थान पत्रिका के भगवत दयाल जी ब्यूरो चीफ, दैनिक भास्कर के श्री राजेश जी ब्यूरो चीफ और हमारे सारे मीडिया बंधुओं का भी बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहता हूँ कि उन्होंने पूरे कार्यक्रम में रात्रि को दो बजे तक उपस्थित रहकर अपनी उपस्थिति से इस कार्यक्रम को नवाजा और हमें प्यार और स्नेह प्रदान किया।
आप ब्यूरो चीफ होने के बावजूद पूरे कार्यक्रम में अभी तक मौजूद है, इसके लिए आपका नगर परिषद ब्यावर पूरे हृदय से आभार व्यक्त करती है। और अगर आपका यही प्यार और आशीर्वाद रहा तो नगर परिषद प्रतिवर्ष इस कार्यक्रम को लगातार आयोजित करती रहेगी। और इस कार्यक्रम को और अच्छे तरीके से करने के लिए आपके जो भी सुझाव हैं वो आप क्रमशः हमें आपके सुझाव और मार्गदर्शन प्रदान करें। धन्यवाद। जय हिंद, शुभ रात्रि।